दीपक शर्मा हिंदी कथा जगत में एक सुपरिचित नाम है। उनकी लिखी कहानियाँ मर्म स्पर्शी तो हैं ही, साथ में मार्मिक भी हैं। लेकिन एक बात और जो उनकी अनेक कथाओं की विशेषता है, वो है असहज करने का भाव। ये कहानियाँ केवल मनोरंजन करके चली जाने वाली कहानियाँ नहीं हैं, ये कथाएँ आपको हिला देती हैं। ये आपको ऐसे संसार में ले जाती हैं जिससे आप अपने रोज़मर्रा के जीवन में नितांत अपरिचित रहे थे। प्रस्तुत है कहानी दशरथ, मेरी जुबानी। मैं हूँ सीमा सिंह। मैं अपना नाम बदलूँगा, मैंने माँ से कहा। अगले दिन मुझे अपना हाई स्कूल का फॉर्म भरना था और मेरे अध्यापकगण ने मुझे बताया था कि अपना जो भी नाम और अपनी जो भी जन्मतिथि मैं उस फॉर्म में दर्ज करूँगा, फिर ज़िंदगी भर उन दोनों को मुझे अपने साथ रखना होगा। क्यों? माँ ने पूछा। अपने हेमंत के साथ मुझे रंजन नहीं चाहिए। तो क्या शांडिल्य चाहिए? शांडिल्य माँ के पिता का जाति नाम था, जिसे उन्होंने अभी भी अपने साथ रखा हुआ था। तीस साल पहले जब मेरे नाना जी की मृत्यु हुई थी, तब बीएससी के तीसरे साल में पढ़ रही मेरी माँ को उनकी इकलौती संतान होने के नाते उनके मृतक आश्रित की हैसियत से उसी वैज्ञानिक संस्थान में उन्हीं का पद तथा वही सरकारी क्वार्टर अलॉट कर दिया गया था, जहाँ वो रहते थे। और हमारे घर के बोर्ड पर माही का नाम था करुणा शांडिल्य, लेबोरेटरी असिस्टेंट। नहीं, आपका नाम भी नहीं चाहिए। मेरे दाएं हाथ की उंगलियां अपनी हथेली पर एक घूसे की ताकत संगठित करने लगी और मेरा कलेजा मेरे कंठ में एक चीत्कार का नाद। माँ को मैं दुनिया की सबसे बड़ी मूर्खा मानता था, जो अपनी सरकारी नौकरी के पंद्रहवें साल में पैंतीस वर्ष की अपनी पकी उम्र में सैंतालीस वर्षीय बाबा को अपने क्वार्टर पर ले आई थी, मुझे पैदा करने। ये जानने के बावजूद कि उधर कस्बापुर में बाबा की पुरानी ब्याहता थी, तीन बेटे थे, पहला गिरीश रंजन, दूसरा सतीश रंजन, तीसरा राजीव रंजन। फिर क्या चाहिए? माँ का स्वर चढ़ाया। क्या बात है? नानी अपने कमरे से हमारे पास चली आई। जब से अपनी रिटायरमेंट के बाद बाबा स्थायी रूप से अपने पुराने पते पर लौट गए थे, नानी अब माँ को अपनी ओट में लेने लगी थी। माँ के छिपने की जगह बन गई थी, मुझसे छिपने की, मेरे गुस्से से छिपने की। मुझे अपनी मौत चाहिए। मेरा घूंसा मेरे माथे पर आ बहका और मेरी चीत्कार ने हवा में उछाल ली।
सबकी मौत चाहिए। ना बच्चे ना, नानी कातर आवाज़ में भुनभुनाई, अपनी माँ पर रहम कर। तू अपना दिल क्यों दुखाती है अम्मा? माँ के प्राण अब नानी में बसते और तथैव नानी के माँ में। तू हमें ईश्वर की दया पर छोड़ दे। ईश्वर की दया मुझे नहीं चाहिए, आप दोनों को चाहिए। इन्हें अपनी गलत गृहस्थी जमाने के लिए और माँ को अपनी बेटी को गुमराह होने देने के लिए। मैं चिल्लाया, खबरदार माँ दहाड़ी, खबरदार जो अम्मा से कुछ भी अनाप शनाप कहा। कहूँगा, मैं फिर चिल्लाया, ज़रूर कहूँगा। तुमने मुझे गलत ढंग से पैदा किया और उन्होंने तुम्हें गलत दिशा में जाने से रोका नहीं। माँ अपनी चप्पल उतार कर मुझे पीटने लगी। उनकी चप्पल उनके हाथ से अलग करने में मुझे ज़रा भी दिक्कत नहीं हुई। अपने हाथों में फिर से संगठित हुआ एक घूंसे मैंने उन पर बरसाने शुरू कर दिए। कुछ उनके सिर पर लगे, कुछ गाल पर, कुछ पीठ पर, और जब वे ज़मीन पर लौटने लगी तो मैंने अपने घूंसे लौटा लिए। ये कुछ भी नहीं है, मैं गरजा। अब अगर धौंस दिखाई तो मैं तुम दोनों की गर्दन नाप दूंगा। तभी दरवाजे पर जोर की थाप हुई। माँ तत्काल अपने को संभालने लगी, रो रही नानी को संभालने लगी। दरवाज़ा मैंने खोला। बाहर गिरीश रंजन और सतीश रंजन खड़े थे। एक साथ वे पहले कभी नहीं आए थे। आए भी थे तो अकेले अकेले। वास्तव में उन तीनों भाइयों ने अपनी इंटरमीडिएट की परीक्षा यहीं हमारे शहर से दी थी, कस्बापुर में उसका परीक्षा केंद्र न रहने के कारण। आंटी कहाँ है? दोनों समवेत स्वर में चिल्लाए। क्या हुआ? माँ भी दरवाजे पर चली आई। दोनों रोने लगे। बाबा के दोनों गुर्दे जवाब दे चुके हैं, हम उन्हें इधर अस्पताल में दाखिल कराए हैं। अंदर आ जाओ। माँ ने दोनों के हाथ थाम लिए और उन्हें अंदर ले आई। कहने को इस सरकारी क्वार्टर में दो कमरे थे, लेकिन हम एक ही कमरे को ज़्यादा इस्तेमाल में लाते थे, बैठने बिठाने को। उसी में तख्त लगा था, टीवी था, फ्रिज था और थीं दो आराम कुर्सियाँ और एक छोटी गोल मेज। जब तक बाबा यहाँ रहे ये कमरा उन्हीं के नाम चिन्हित रहा। उनके जाने के बाद इसे मैंने अपना ठिकाना बना लिया था। दूसरे कमरे में फोल्डिंग चारपाइयाँ थीं जिन्हें ज़रूरत पड़ने पर खोल दिया जाता था, वरना वे कोने में पड़ी रहती। लकड़ी के दो संदूकों के साथ, जिनमें आज से पचास साल पहले नानी के मायके वालों ने उन्हें दहेज का सामान नाना के सरकारी क्वार्टर में भेजा था। बाबा को डायलिसिस देना ज़रूरी है। कमरे में पहुंचकर गिरीश रंजन और सतीश रंजन फिर बसूरने लगे। डायलिसिस के लिए डॉक्टर एडवांस मांग रहे हैं, गारंटी मांग रहे हैं। बाबा कहते हैं आप बहुत कृपालु हैं, बहुत उपकारी, आप ज़रूर उन्हें बचा लेंगी। कैसा उपकार, कैसी कृपा? बहक कर माँ ने उन्हें बारी बारी से गले लगाया। वे क्या केवल तुम लोगों के पापा हैं, हेमंत के नहीं?
माँ के आचार व्यवहार में न कभी प्रेम निश्चित रहा करता और न कभी दुर्व्यवहार। सामने वाले का तत्क्षण संवेग यदि उनके अनुकूल रहता तो वे उस पर लट्टू हो जाया करती, और यदि प्रतिकूल तो सामने वाले को बड़ी से बड़ी चोट लगाने से भी न चूकती। अपने इस सरकारी क्वार्टर में इन्हीं भाइयों को टिकाने के दौरान माँ को कई छोटे बड़े दौरे पड़ते रहे थे, कुछ विशुद्ध उदारता के तो कुछ अकूत क्रूरता के। नानी को छोड़कर अस्पताल हम सब साथ पहुँचे, माँ का एक एफडी तोड़वाकर। जनरल इमरजेंसी वार्ड के एक बेड पर बाबा लेटे थे। उनका चेहरा जर्द पीला था और दाढ़ी के बाल तिल चावली। दाढ़ी की हजामत बनाए हुए उन्हें कई दिन हो गए होंगे। आंटी आ गई हैं। बेड के पास रखे स्टूल पर बैठा राजीव रंजन उठ खड़ा हुआ। करुणा, बाबा क्षीण स्वर में फुसफुसाए, मुझे बचा लो। माँ रोने लगी। हेमंत, बाबा ने मुझे पुकारा, इधर मेरे पास बैठो। राजीव रंजन की जगह मेरे ग्रहण करते ही बाबा फिर बोल उठे, इस बीमारी की वजह से इस साल तुम्हारा जन्मदिन खाली निकल गया। पिछले मेरे हर जन्मदिन पर मेरे बदल रहे चेहरे का नया खाका वे नए कागज़ पर उतारते रहे थे। लकीरों का जादू वे बखूबी जानते थे। किसी से भी जब उन्हें अपना मैत्री भाव अथवा स्नेह प्रकट करना होता, उसके लिए वे स्केच जरूर बनाया करते। माँ के पास तो उनके बनाए स्केचों का भंडार ही रहा। आधे घंटे के अंदर बाबा की एक बाँह मशीन से संबद्ध कर दी गई, दो ट्यूबों द्वारा। बाद में मुझे बताया गया एक ट्यूब द्वारा उनकी धमनी का खून मशीन में पहुंचाया जा रहा था ताकि वो खून में जमा हो चुके अवशिष्ट पदार्थ निकाल दे और दूसरी ट्यूब द्वारा साफ किया गया खून शिरा में भेज दे। एक्यूट किडनी फेलियर का केस होने के कारण हम उन्हें डायलिसिस पर ले आए हैं। जनरल इमरजेंसी वार्ड से बाहर जब हम डॉक्टर से मिले तो उसने हमें पूरी स्थिति की जानकारी दी। ये लेकिन उनके रोग के उपचार का पहला चरण है, अस्थायी चरण। हम केवल समय खरीद रहे हैं। अच्छा तो यही रहेगा कि उनके शरीर में एक नया गुर्दा ट्रांसप्लांट कर दिया जाए। यूँ तो किसी कैडवर अर्थात शव के गुर्दे का प्रबंध भी किया जा सकता है, लेकिन कैडवर गुर्दे को दो साल तक बने रहने का संयोग केवल पचहत्तर फीसदी होता है, जबकि किसी नज़दीकी के गुर्दे का नब्बे फीसदी। दो साल के बाद क्या फिर से दूसरा गुर्दा चाहिए होगा? गिरीश रंजन ने पूछा। हाँ, डॉक्टर ने कहा। उनके चार बेटे हैं, माँ ने कहा। आठ साल तो आराम से कट ही जाएंगे। ठीक है, चारों के टिश्यू और खून के नमूने हम लिए लेते हैं। सबसे पहले उसी बेटे का गुर्दा लेंगे जिसका मेल सबसे ज़्यादा क्लोज, ज़्यादा नज़दीक रहेगा।
हेमंत रंजन को अभी न छेड़िए, माँ ने कहा। यह अभी उठती जवानी में है, कच्ची तरुणाई में, अभी इसे पक जाने दीजिए। इससे लाभ उठाने के अवसर जब आएंगे ये भी सुलभ रहेगा, उपलब्ध रहेगा। किस कौशल से माँ ने मुझे आस्था की परीक्षा देने से बचा लिया था। लेकिन आंटी, गिरीश रंजन ने कहा, एक दुकान में मैंने अभी हाल में ही एक सेल्समैन की नौकरी पकड़ी है। मेरी गैर हाजिरी में मालिक किसी और को रख लेंगे। ऐसे में मैं सोचता हूँ अपना गुर्दा मैं भी अभी ना दूँ, अगली कोई बारी ले लूँ। वही तो मैं भी सोचता हूँ, सतीश रंजन ने कहा। इन दोनों कंप्यूटर के जिस कोर्स में मैंने दाखिला ले रखा है उसी कोर्स के इम्तिहान अगले सप्ताह पड़ रहे हैं। इम्तिहान अगर मैं नहीं देता तो मेरे कोर्स की पूरी फीस बेकार चली जाएगी। गुर्दा तो मैं भी इस समय नहीं देना चाहूँगा। मैं चुपचाप वहाँ से खिसक आया बाबा के पास, जहाँ राजीव रंजन बैठा था। डॉक्टरों का निर्देश था परिवार के किसी न किसी सदस्य का डायलिसिस के समय बाबा के पास बने रहना अनिवार्य है। डायलिसिस की दोनों ट्यूबों के यथास्थान संचालन के अवलोकन हेतु किसी भी ट्यूब के अपने स्थान से खिसकने पर रोगी की जान जोखिम में पड़ सकती थी। राजीव रंजन, माँ ने उसे पुकारा। वो मेरे पीछे पीछे चली आई थी। तुम्हें डॉक्टर उधर बुला रहे हैं, चलो उठो, देखो क्या कह रहे हैं। माँ ने उसकी पीठ पर थपकी दी। क्या वे उसे तैयार कर रही थी बाबा को गुर्दा देने के लिए? थपकी क्या उसी को लेनी होगी? आजकल क्या कर रहे हो? रास्ते में मैंने राजीव रंजन से पूछा। उसका उत्तर जान लेने की मेरे अंदर तीव्र जिज्ञासा थी। कुछ खास नहीं, बिना किसी शब्दाडंबर के उसने पूरे भोलेपन के साथ अपना उत्तर दिया। क्या कहीं पढ़ते नहीं? उन तीन भाइयों में हमारे घर पर वही सबसे कम बार आया था। उससे मिले हुए मुझे लगभग तीन साल हो रहे थे, जब उसे हमारे घर से अपने इंटरमीडिएट का इम्तिहान देना था। बीए के दूसरे साल में हूँ, लेकिन सब बेकार है। अकेले बीए से कुछ हासिल नहीं होने वाला। तुम कुछ हासिल करना चाहते हो? हाँ। क्या? बाबा की तरह मैं भी अच्छे स्केच बना लेता हूँ, उनसे खूब अच्छा सीखा भी हूँ। सहज ही अपने भरोसे को उसने मेरे सुपुर्द कर दिया। लेकिन बाबा की तरह अपने पीछे मैं गुमनाम कागज़ छोड़कर नहीं जाना चाहता। नाम कमाना चाहता हूँ, नाम भुनाना चाहता हूँ। आंटी ने तुम्हें तैयार कर लिया? गिरीश रंजन और सतीश रंजन हमें देखते ही हमारी ओर बढ़ाए। किस बात के लिए? राजीव रंजन ने पूछा। इधर भेजते समय तुम्हें कुछ नहीं बताया? क्या नहीं बताया? राजीव रंजन आशंकित हो उठा।
तुमने भी नहीं बताया? दोनों मेरी ओर मुड़ लिए। नहीं, मैंने कहा। फ़िलहाल कैडेवर गुर्दा ही ले लेते हैं। स्थिति की जानकारी मिलते ही राजीव रंजन ने कहा, तुम जानते हो आर्ट्स कॉलेज के उस आनंद स्पॉट कंपटीशन में भाग लेने के लिए कितनी भागदौड़ मुझे अभी से करनी होगी। अपना नाम समय से भरना होगा, फीस का प्रबंध करना होगा। लेकिन किसी भी गुर्दे के प्रतिरोपण से पहले ही बाबा चल बसे, बल्कि उसी रात। फ़ौरन अस्पताल चले आओ। सुबह के तीन बजे गिरीश रंजन ने मेरे मोबाइल पर सूचना दी, बाबा का बेड इन लोगों ने नए इमरजेंसी केस को दे दिया है। भाइयों में सतीश रंजन ही माँ के आग्रह पर हमारे साथ क्वार्टर पर सोने आया था, मेरे तखत पर, मेरी बगल में। गिरीश रंजन और राजीव रंजन तो बाबा की पहरेदारी के लिए वहीं अस्पताल में रुक गए थे। भौचक अवस्था में सतीश रंजन ने माँ और नानी का दरवाज़ा खटखटाया। मुझे बताओ, माँ की जगह नानी बाहर आई। करुणा को इस समय जगाना ठीक नहीं है, बेचारी की अभी अभी आंख लगी है, वो भी उसकी नींद की गोली से। माँ की नींद की गोली की तरंग से सभी परिचित थे। बाबा समेत सभी सुबह के पंछी रहे, लेकिन इसी गोली के बूते पर माँ सुबह देर तक सोया करती, पूरी बेपरवाही के साथ। अपने संस्थान पर उन्हें दस बजे से पहले जाना भी न रहता। मेरी मानो तो पौ फट लेने दो, नानी ने कहा। दिसंबर की इस कड़ाकेदार सर्दी की रात में तुम्हें अस्पताल के लिए कोई सवारी नहीं मिलने वाली। हमारे क्वार्टर से अस्पताल चालीस किलोमीटर की दूरी पर तो रहा ही होगा। नानी द्वारा दरवाज़ा बंद कर देने की आवाज़ उसके साथ मैंने सुनी अपनी रजाई से। सतीश रंजन मेरी रजाई में न लौटा। आराम कुर्सी पर बैठकर मेरे मोबाइल से गिरीश रंजन का मोबाइल नंबर मिलाने लगा। आंटी सो रही हैं। हाँ, नींद की गोली लेकर। उनकी अम्मा सवारी की दिक्कत बता रही हैं। हाँ, गेट पर चौकीदार तो मदद कर ही देगा। मैं आता हूँ फिर। तुम्हारे साथ मैं भी चलूँगा। अपनी रजाई मैंने छोड़ दी। मेरा बटुआ एकदम खाली है, सतीश रंजन ने कहा। तुम्हारे पास कुछ रुपया है? हाँ है तो। उसके शोकातुर चेहरे की चिंता मुझसे देखी न गई। मैंने परीक्षा फार्म की फीस मेरे पास पूरी की पूरी धरी है, एक सौ पचास रुपये। उसने मेरे रुपए अपने बटुए में भर लिए। हम अस्पताल जा रहे हैं। माँ और नानी का दरवाज़ा इस बार मैंने थपथपाया। उधर से कोई जवाब नहीं आया। संस्थान के चौकीदार ने हमारे संकट काल को तूल दिया और एक टेंपो सौ रुपये के भाड़े पर दे दिया। अस्पताल में गिरीश रंजन और राजीव रंजन हमें इमरजेंसी वार्ड के बाहर वाले बरामदे में बैठे मिले, बाबा की गर्म लोई के अंदर। बाबा का शरीर फर्श पर बिछा था, सर्वत्र निस्सहाय और निराश्रय। उनके शरीर से न केवल अस्पताल की चादर नदारत थी, बल्कि उनका मफलर और पूरी बाजू का स्वेटर भी। उनका ऊपरी भाग इस समय केवल बिना बाजू की एक मैली बनियान का अवलंब लिए था और निचला भाग बदरंग एक सूती लुंगी का। उनके पैर पूरे नंगे थे, मोजे और जूते सब गायब थे।
घर चलें? मैंने पूछा। बाबा को कुछ पहना देने की मुझे जल्दी थी। ऐसे कैसे जाएंगे? गिरीश रंजन उठ खड़ा हुआ। बाबा का मफलर उसने ओढ़ रखा था। डॉक्टर से डेथ सर्टिफिकेट बनवाना होगा। किस लिए? सतीश रंजन ने पूछा। माँ को फैमिली पेंशन दिलाने के लिए। गिरीश रंजन ने सतीश रंजन की तरफ देखकर आंखें मिचकाईं। दाह कर्म यहीं हो जाने देंगे या फिर उधर कस्बापुर ले जाएंगे? सतीश रंजन ने फिर पूछा। उधर क्या है? गिरीश रंजन घुड़का। माँ तो वहीं है, सतीश रंजन ने कहा। वे क्या कहेंगी? गिरीश रंजन ने फिर घुड़का। कुछ नहीं कहेंगी। कुछ कहा है कभी उन्होंने बीच के उन चौदह सालों में, या फिर अब? यक बयक मुझे ध्यान आया, बाबा हमारे पास कुल जमा चौदह साल ही तो रहे थे। वही चौदह साल जब उनकी सरकारी स्कूल की नौकरी उनकी बदली हो जाने के कारण उन्हें हमारे शहर लाई थी और जिससे निवृत्त होते ही वो अपने कस्बापुर लौट लिए थे। अपनी पेंशन भी वो कस्बापुर ही से सीधे पाते रहे थे। और मालूम है, राजीव रंजन भी बाबा की लोई से बाहर आ लिया। बाबा की पूरी बाजू का स्वेटर वो पहने था। यहाँ का दाह कर्म कितना आसान रहेगा। एक वार्ड बॉय बता रहा था कि यहीं से थोड़ी सी दूरी पर एक विद्युत शवदाह गृह है। सौ रुपये लेते हैं, दस मिनट के अंदर अस्थियाँ मिल जाती हैं। मुझे अभी अभी पता चला है। मेरे मोबाइल से माँ की आवाज़ उन भाइयों के मोबाइल पर आई। इधर अस्पताल आते समय अपना मोबाइल मैं वहीं बड़े कमरे के गोल मेज पर छोड़ आया था। मैं वहाँ पहुँच रही हूँ, आप विद्युत शवदाह गृह पर पहुँचिए। गिरीश रंजन ने उत्तर दिया, हम वहीं जा रहे हैं। ठीक है, वहीं पहुँच जाऊँगी। माँ ने तनिक विरोध न किया। बाबा के उत्तरजीवी थे हम। ये अनुदान था हमारा, हमारा प्रतिशोध, हमारा पंच निर्णय। माँ के आने से पहले बाबा अंदर पहुँच चुके थे, लेकिन माँ ने तनिक निराशा नहीं जताई। एक बार भी नहीं कहा कि मेरे आने तक उन्हें रोक कर रखते, मुझे उनके अंतिम दर्शन करने थे। आई और निःशब्द उस परिसर में आन खड़ी हुई जहाँ जड़ अवस्था में हम चारों चुप्पी साधे खड़े थे। अल्पकालिक उस दाह के निष्पादन के बाद दाह गृह के कर्मचारी ने बाबा का अस्थि कलश जब आगे बढ़ाया तो भी गिरीश रंजन ने ही उसे पकड़ने की उत्सुकता दिखाई, माँ ने नहीं। उन्होंने केवल मुझे वहाँ से चलने का संकेत किया। हमें विदा देते समय किसी भी भाई ने पहले की तरह माँ के पैर न छुए, न मुझे गले से लगाया। क्वार्टर पर पहुँचते ही माँ नानी की बाहों में धम्म से गिर पड़ी, जोर जोर से बिलखने के लिए। मेरे अंदर चक्कर लगा रही मेरी बेआरामी फूटी अगले दिन अपना परीक्षा फॉर्म भरते समय, नाम वाले कॉलम में अपना नाम हेमंत रंजन भरते समय, मेरी आंखों को बेध रहे ऐसे आंसुओं के साथ जिन्हें पोंछना मुश्किल था, बहुत मुश्किल।
अभी आप सुन रहे थे दीपक शर्मा जी की लिखी हुई कहानी-दशरथ। उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।